नमस्कार, मैं Samar K Mukherjee और आप देख रहे हैं Digifilming। आज बात करेंगे screenplay और script के बारे में। दोनों एक ही तरह के साउंड करते हैं, लेकिन दोनों में कुछ डिफरेंस है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि screenplay भी वही चीज़ है, script भी वही चीज़ है, दोनों में कोई अंतर नहीं है। और कई लोग सोचते हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा अंतर है। तो वास्तविकता क्या है, इस वीडियो में हम जानते हैं। देखिए, script is the written documents of any visual art. किसी भी विजुअल आर्ट का जब आप रिटन डॉक्यूमेंट बनाते हैं तो वो script कहलाता है, और ये किसी के लिए भी हो सकता है, कोई भी विजुअल आर्ट के लिए, जैसे नाटक, नुक्कड़ नाटक, ड्रामा, थिएटर, जात्रा जो होता है बंगला में वो, या फिर आप कॉमिक बुक जो देखते हैं, कॉमिक बुक के लिए भी script लिखी जाती है। जो कंप्यूटर में प्रोग्रामिंग होता है उसके लिए भी script लिखी जाती है। अब देखिए वीडियो गेम, उस पर भी स्क्रिप्टिंग होती है। वीडियो गेम जो बनता है, जो उसकी प्रोग्रामिंग होती है, उसमें भी स्क्रिप्टिंग होती है। आ, किसी अगर भाषण देना है कहीं पर जा कर के, उसके लिए भी स्क्रिप्टिंग होती है। सेमिनार में कुछ बोलना है उसके लिए भी स्क्रिप्टिंग होती है। और वो हर चीज़ जो श्रव्य और दृश्य यानी ऑडियो विजुअल फॉर्म में आता है, चाहे उसमें कैमरा का यूज़ हो या ना हो, उसमें स्क्रिप्टिंग हो सकती है। यानी स्क्रिप्ट राइटर हर जगह के लिए हो सकता है। लेकिन यहीं पर screenplay क्या है? screenplay भी एक तरह का script ही है, लेकिन ये पर्टिकुलर टीवी और मूवी के लिए यूज होता है। यानी कोई भी स्क्रीन, चाहे वो थिएटर का स्क्रीन हो, सिनेमा का स्क्रीन हो, टीवी का स्क्रीन हो, मोबाइल का स्क्रीन हो, लैपटॉप का स्क्रीन हो, कंप्यूटर का स्क्रीन हो, उसके लिए अगर कोई भी चीज लिखी जा रही है तो उसे हम screenplay कहते हैं। क्योंकि स्क्रीन पर जो भी चीज दिखाई जाती है उसे लिखने का अलग तरीका होता है कि स्क्रीन पर वो चीज कैसे दिखाई जाएगी। तो script को screenplay में चेंज करने में सिर्फ यही अंतर आता है, पहला अंतर, कि उसे हम पर्टिकुलर टीवी, वीडियो या स्क्रीन के लिए हम तैयार करते हैं। अब आते हैं दूसरे अंतर पर। अच्छा, इससे पहले कि हम दूसरे अंतर पर आए, मैं आपको बताऊंगा कि जो screenplay शब्द है ये उत्पत्ति हुई 1940 के दशक में, जब सिनेमा अपने चरम पर जाने लगा था, यानी उसमें नए-नए प्रयोग हो रहे थे और लोगों को पता चल रहा था कि कैमरे का पोजीशन बताना या कैमरे के लिए स्क्रीन पर कैसे दिखाया जाएगा, इसे लिखने के लिए अलग तरह का दिमाग चाहिए। पहले क्या होता था, नाटककार ही नाटक की तरह लिख देते थे, लेकिन बाद में क्या होता था, लोग सोच कर लिखते थे कि हमें स्क्रीन के लिए लिखना है। तो वहां पर ये screenplay वर्ड का 1940 के दशक में उत्पत्ति हुई। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पर। देखिए, जो, अ, script होता है वो नॉर्मली प्ले फॉर्म में होता है, ड्रामा फॉर्म में होता है। समय कि किस समय का, सुबह का टाइम है, शाम का टाइम है, बाहर है या अंदर है, और डायलॉग क्या है, कौन आदमी क्या कर रहा है, इसको देख करके ही लिखा जाता है, जिसमें कि सामने लगेगा कि आपके सामने चल रहा है। लेकिन यहीं पर screenplay में अलग है। screenplay को लिखा जाता है कैमरे की नज़र से, यानी कैमरा किस हिस्से को देख रहा है। अगर किसी का क्लोजअप दिखाना है तो सिर्फ क्लोजअप की बात की जाएगी कि कोई अंगूठी उठा रहा है तो वहां पर सिर्फ क्लोजअप है और क्लोजअप में लिखा रहा है कि क्लोजअप टू that ring और वो उसको पिक कर रहा है, किसी को दिखा रहा है और अपने चेहरे के नज़दीक लाता है। लेकिन ड्रामा में, थिएटर में या अगर आप किसी स्टेज पर ये परफॉर्म कर रहे हैं तो इसमें क्लोजअप की बात नहीं होगी, क्योंकि दर्शक क्लोजअप नहीं कर सकते हैं अपने आप को, लेकिन कैमरे को क्लोजअप किया जा सकता है। तो यही अंतर होता है, यानी यहाँ पर कैमरे की नज़र से अगर आप लिखते हैं तो वो screenplay हो जाता है। और तीसरा जो अंतर होता है वो है कि स्क्रिप्ट राइटर नॉर्मली वन होता है, सिंगल पर्सन ही होता है अधिकतर, यानी 99.99% ये वही खुद उसके screenplay पोर्शन को भी, screenplay तो नहीं कहेंगे, यानी एक्शन पोर्शन को लिखेंगे और वही डायलॉग को भी लिखेंगे। लेकिन फिल्म के लिए ऐसा नहीं होता, मूवी के लिए ऐसा नहीं होता, screenplay के लिए ऐसा नहीं होता। वहां पर screenplay राइटर अलग हो सकता है, डायलॉग राइटर अलग हो सकता है, अक्सर एक ही होते हैं लेकिन अलग-अलग। जैसे आप कादर खान जी को देखिए, वो screenplay नहीं लिखते थे, वो डायलॉग लिखते थे, screenplay कोई और लिख रहा है। यानी screenplay राइटर का दिमाग कैमरे की तरह चलता है, फिल्म की तरह चलता है, और डायलॉग राइटर जो होता है वो साहित्य को लेके चलता है। तो दोनों अलग-अलग भी हो सकते हैं, एक भी हो सकते हैं, लेकिन script राइटर एक ही होता है, वो खुद ही दोनों काम कर लेता है। तो यहां पर बारीक सा अंतर है, लेकिन आप ये जान लीजिए, जब भी आप script को किसी टीवी के लिए, थिएटर के लिए या किसी भी स्क्रीन यानी मोबाइल या जो वेब सीरीज बना रहे हैं कुछ भी, इसके लिए अगर आप प्रयोग कर रहे हैं तो आप screenplay वर्ड करिएगा, यानी हमारे पास screenplay तैयार है। और अगर आप नाटक के लिए कर रहे हैं या दूसरे किसी भी जगह के लिए कर रहे हैं तो आप बोलेंगे भाई script तैयार है। तो ये बेसिक डिफरेंस है। मुझे लगता है कि अब आपको ये क्लियर हो गया होगा। और हाँ, अगर आप screenplay प्रोफेशनल वे में सीखना चाहते हैं तो हमारा एडवांस screenplay राइटिंग का जो कोर्स है उसे आप ज़रूर करिए, क्योंकि एक तो आप सर्टिफाइड screenplay राइटर बन जाएंगे और साथ ही आप प्रोफेशनल तरीके से सीख पाएंगे कि किस तरह से किसी फिल्म को, किसी शॉर्ट फिल्म को, किसी वेब सीरीज को लिखा जाता है और उसे प्रोडक्शन हाउस में दिया जाता है या सेल किया जाता है, या उसके जरिए आप पैसे कैसे कमा सकते हैं। नमस्कार।